HPR का इतलाक हिंदुस्तान भर में डॉक्टरों, नर्सों, पैरामेडिक्स, लैब टेक्नीशियंस और दीगर हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स पर होता है। तो डॉक्टर राशिद जैसे तिब्बी पेशावर अफराद के लिए एचपीआर के फ़वाइद क्या हैं? देखिए, सेहत की देखभाल करने वाले पेशावर अफराद के लिए एचपीआर के बहुत से फ़वाइद हैं। इस्तेनाद एचपीआर के तहत रजिस्टर्ड हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स की काउंसिलों के ज़रिए तस्दीक की जाती है और उनकी मालूमात ऑनलाइन दस्तयाब होंगी। काबिल दरियाफ्त होना। ऑनलाइन रजिस्टर्स की दस्तयाबी की वजह से मरीज़ सेहत की देखभाल करने वाले पेशावर अफराद को आसानी से तलाश कर सकते हैं और इस तरह डॉक्टर की प्रैक्टिस में इजाफा होता। Tele consultation doctor tele consultation के ज़रिए ज़्यादा से ज़्यादा मरीजों को देख सकते हैं, जिससे मरीजों के साथ साथ डॉक्टरों के वक्त और मेहनत की बचत होगी। राब्ताकारी। डॉक्टर दूर दराज इलाकों के मरीजों की एक बड़ी तादाद के साथ राब्ता कायम कर सकते हैं। वक्त गुजरने के साथ साथ एचपीआर ने एक प्रैक्टिशनर सेंटर प्लेटफॉर्म में बदल गया है, जो लाइसेंस की ऑनलाइन तजदीद, गवर्निंग बॉडीज़ की जानिब से एनओसी हासिल करने, जारी तालीमी पॉइंट्स को ट्रैक करने वगैरह जैसे फ़वाइद फराहम करता है। आइए समझते हैं कि किस तरह हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स दो आसान मराहिल पर अमल करके एचपीआर में इंदराज के लिए अपनी हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स आईडी तैयार कर सकते हैं। की वेबसाइट पर एचपीआर गव उनका विजिट करके इंदराज करना और इंदराज का अमल शुरू करना। मतलूबा दस्तावेजात जमा कराना। मतलूबा आबादियाती, तालीमी, स्पेशलाइजेशन और काम से मुताल्लिक तफसीलात दर्ज करें। आइए हम इनमें से हर कदम को तफसील से समझें। की वेबसाइट पर इंदराज। H P R gov in U R L मुलाहजा करें। नई के इंदराज के लिए लिंक पर क्लिक करें। शनाख्ती कार्ड बनाने के लिए आधार और ड्राइविंग लाइसेंस का इंतखाब करें। आइए अब आधार के ज़रिए बनाने का तरीका सीखते हैं। ज़ैल में दिए गए स्टेप्स पर अमल करें। आधार के ज़रिए जनरेट के बटन पर क्लिक करें। आधार नंबर दर्ज करें और शराइत व ज़वाबित को कबूल करें और फिर जमा करें पर क्लिक करें। ओटीपी के साथ आधार की तस्दीक करें। मोबाइल नंबर दर्ज करें और ओटीपी के साथ इसकी तस्दीक करें। मोबाइल नंबर की तस्दीक के बाद हेल्थ केयर प्रोफेशनल ज़ुमरा मुंतखब करें। अपना नाम और पासवर्ड मुंतखब करें जिसके साथ कोई एचपीआर में इंदराज करेगा और जमा करवाई पर क्लिक करें। कामयाबी के साथ तैयार हो जाएगा। ये एचपीआर में इंदराज के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। मतलूबा दस्तावेजात जमा करवाएँ। तमाम ज़ाती, रजिस्ट्रेशन और काम से मुतल्लिक तफसीलात जमा करवाएँ। हतमी तौर पर जमा कराने से पहले अपनी तफसीलात का जायज़ा लें और तस्दीक के लिए फॉर्म को जमा करवाएँ।
एच बी आर में रजिस्ट्रेशन का अमल शुरू करने से पहले बरा करम तेज़ी से रजिस्ट्रेशन के लिए मतलूबा दस्तावेज़ात को हाथ में रखें। ज़ाती तफसीलात जिसमें प्रोफाइल की मालूमात, के वाई सी का पता, मवासलाती पता और राब्ते की मालूमात शामिल हैं। रजिस्ट्रेशन की तफसीलात जिसमें मेडिसिन का निज़ाम, मेडिकल काउंसिल रजिस्ट्रेशन की तफसीलात और सर्टिफिकेट और अहलियत की तफसीलात जैसे डिग्री सर्टिफिकेट, डिप्लोमा सर्टिफिकेट वगैरह शामिल है। काम से मुतालिक तफसीलात जिसमें खसूसियत, मौजूदा काम से मुतालिक तफसीलात जैसे मुलाजमत का सबूत शामिल है। सरकारी मुलाजमीन के मामले में इजाफी दस्तावेज़ात जैसे तकर्रुरी का ख़त, ताज़ा तरीन तनख्वाह की पर्ची और तबादले का आर्डर जमा कराना ज़रूरी है। मज़ीद बरां, जमा कराई गई तफसीलात की तस्दीक मुतल्लिका काउंसिलों या इदारों और रियासती या मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों की इंतज़ामिया की तरफ से सरकारी हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के लिए की जाती है। हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स काउंसिल और आधार के पास दस्तयाब अपने रिकॉर्ड के ज़रिए एच बी आर में खुद बखुद इंदराज और तस्दीक कर सकते हैं। आइए काउंसिल सर्च फीचर के ज़रिए इंदराज करने के लिए मुंदरजा ज़ैल इकदामात देखें। नए सारिफ के लिए क्लिक करें और अपनी रजिस्ट्रेशन काउंसिल मुंतखब करें। अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, ज़ुमरा और ज़ैली ज़ुमरा भरें और जमा करवाएं पर क्लिक करें। जमा करने पर बुनियादी मालूमात खुदकार तरीके से दस्तयाब होंगी। आगे अपना आधार फराहम करें और आधार की तस्दीक करें पर क्लिक करें। तस्दीक पर आपके रिकॉर्ड कामयाबी से हासिल किए जाएंगे। फिर हेल्थ केयर प्रोफेशनल सारिफ नाम बनाएं और आगे बढ़ें। आपको अपनी तफसीलात पहले से भरी हुई मिलेंगी। काबिलियत और मौजूदा काम जैसी तमाम तफसीलात को दोबारा चेक करें और दीगर लाजमी जगहों को पर करें। फॉर्म मुकम्मल होने पर महफूज करें और अगला पर क्लिक करें। ऐलान फॉर्म पर निशान लगाएं और जमा करवाएं पर क्लिक करें। आप फॉर्म को मुकम्मल करने के लिए ई साइन इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको एक पैगाम मौसूल होगा जिसमें यह नजर आएगा कि दरख्वास्त कामयाबी से जमा हो गई है। तफसील से एच पी आर रजिस्ट्रेशन के अमल के बारे में मजीद जानने के लिए लिंक मुलाहजा करें। ये इस बात को यकीनी बनाने के लिए एक अहम मश्क है कि सिर्फ अहल सेहत की देखभाल करने वाले पेशावर अफराद को तफवीज़ किया जाए। एक बार जब क्वालिफाइड मेडिकल प्रोफेशनल्स को मिल जाता है तो वो ABDM माहौलियाती निज़ाम में हिस्सा लेने और अपने मरीजों, दीगर डॉक्टरों और अस्पतालों से जुड़ने के लिए तैयार होते हैं जो एम का भी हिस्सा। आइए हम इस मॉडल में शामिल निकात का खुलासा पेश करते हैं। एच पी आर पर रजिस्टर्ड और तस्दीक शुदा सेहत की देखभाल के पेशावर अफराद का ज़ख़ीरा है। के बारे में मजीद मालूमात के लिए की वेबसाइट मुलाहजा करें और हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर हमें फॉलो करें।